हाय गाइस, जय Hind, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग photoshop में बहुत ही अच्छा चीज़ सीखने वाले हैं कि कोई भी पहले से लोगो या डिज़ाइन किया हुआ है वहाँ पे हम एडिटिंग करके और पैच करके नया चीज़ कैसे एडजस्ट करते हैं। तो आइए दोस्तों हम यहाँ पे डबल क्लिक करके और उस फोटो को ले लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक फ़ोटो देख रहे हैं, इस फोटो को हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ये फ़ोटो मेरी यहाँ पे आ जाएगी। हम यहाँ से मैक्सिमाइज़ करके फ़ोटो को फुल स्क्रीन में कर लेते हैं और कंट्रोल के साथ प्लस बटन प्रेस करेंगे तो ये थोड़ा इसका साइज़ बड़ा हो जाएगा। फिर कंट्रोल प्लस करते हैं और ये जो वर्ड लिखा हुआ है यहाँ पे मुझे कंप्यूटर टाइप करना है, ठीक है, एम सी ए कंप्यूटर यहाँ पे टाइप करना है। तो हम कैसे कर पाएंगे, इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से पैच टूल का इस्तेमाल करेंगे और पहले इस एरिया को हम सेलेक्ट कर लेंगे बिल्कुल परफेक्ट तरीका से। उसके बाद दोस्तों हम इसको उठा करके और यहाँ वाइट कलर पे डालेंगे, ऑटोमेटिक वहाँ चेंज हो जाएगा ये एरिया। फिर से हमें इस एरिया को सेलेक्ट करनी होगी सेम, और कहीं पे कोई क्लिक नहीं करना है और फिर से इसको मिला लेना है। फिर उठा करके फिर आपको वहीं पे डालना है, फिर से आपको फ्रेश मिल जाएगा जगह और then आपको इस वर्ड को सेलेक्ट करना है। फिर से इसे उठा करके और वहीं पे रखना है, फिर से आपको एक फ्रेश जगह मिल जाएगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एडिटिंग कर लिया है, लेकिन मुझे टेक्स्ट लिखना है और थोड़ा सा टेक्स्ट लिखना डिफिकल्ट है because ये टेढ़ा टेक्स्ट लिखना है। तो इसके लिए अब हम टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और टाइप करेंगे यहाँ पे हम M C A computer, C O M P U T E R, इसको हम सेलेक्ट करते हैं। दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद हम कलर में जाते हैं और कलर में जाने के बाद एक अच्छा सा कलर हम यहाँ पे चूज़ कर लेते हैं। कलर चूज़ करने के बाद इसे मुझे क्या करना है, साइज़ थोड़ा सा छोटा करना है। तो साइज़ हम कम से कम इसका यहाँ से सोलह कर लेते हैं, सत्रह कर लेते हैं। अब हम यहाँ से अप्लाई कर देते हैं। अप्लाई करने के बाद दोस्तों हम कंट्रोल माइनस करते हैं, थोड़ा सा ये छोटा दिखने लगेगा। और यहाँ पे मुझे क्या करना है, अब इसको एडजस्टमेंट करना है पहले। तो पहले एडजस्ट करने के लिए हमें करना क्या होगा, यहाँ से टेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे एडजस्ट करने के लिए आपको ऑप्शंस दिया हुआ है क्रिएटिव रैप टेक्स्ट, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आर्क ऑप्शन पे जाना है। आर्क ऑप्शन पे जाने के बाद इसको माइनस में करना है, राइट। आपको इतना माइनस में करना है कि सारे एंगल्स आपके नीचे में टच हो जाए। तो लगभग अड़तीस माइनस चालीस करते हैं, ये माइनस चालीस बयालीस यानी फोर्टी टू, फोर्टी टू में लगभग सारे एंगल्स आपके टच हो चुके हैं। इसको हम ओके कर लेते हैं। ओके करने के बाद फिर से अप्लाई करते हैं और इसको हल्का सा हम इंक्रीज़ करके ऊपर में ले जाते हैं। तो कुछ इस तरह से ये डिज़ाइन यहाँ पे आपका नज़र आएगा।
फिर हम यहाँ से अप्लाई बटन पे क्लिक करते हैं। अप्लाई बटन पे क्लिक करने के बाद सेलेक्ट ऑल करते हैं, यदि आपका टोटल सिलेक्शन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपने आसानी से बहुत ही अच्छा से चेंजिंग कर लिया है। अब इसे हम यहाँ से डिसेलेक्ट कर लेते हैं, ये लोगो आपका बन करके तैयार हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से अगर आप चाहते हैं कि डिज़ाइन में चेंजिंग करना तो आप आसानी से ऐसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों साइज़ वगैरह हम बड़ा करना चाहते हैं तो आसानी से हम इसको सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल ए बटन से और साइज़ में जाएंगे, हम इसको थोड़ा सा साइज़ बढ़ा करके उन्नीस कर लेते हैं और यहाँ से ओके कर देते हैं। देन अप्लाई करने के बाद इसे हम ऐसे मिला लेते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सुंदर सा ये डिज़ाइन आपका बन चुका है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye, thank you.